हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आज हम सभी जो है डीएसएसबी में जो वैकेंसी निकली हुई है 2024 में ACCOUNTS ASSISTANT और असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स की, उसके बारे में जो है डिटेल डिस्कशन करेंगे हम लोग कि इसका Exam Pattern क्या रहेगा। ठीक है, यहाँ पर एग्ज़ाम डेट क्या हो सकती है, Expected Cut off क्या हो सकती है, उसके बारे में इस वीडियो लेक्चर में डिस्कशन करेंगे। मैंने आप सभी के लिए वीडियो Lectures अपने चैनल पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो अगर आप जो CLASSES अगर कोई स्टूडेंट्स अटेंड करना चाहता है तो CLASSES चैनल पर अवेलेबल हैं, आप वहाँ से CLASSES को देख सकते हैं। ठीक है, और इस वीडियो में तो हम डिस्कशन करेंगे कि हमारे पास क्या Exam Pattern आएगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट का जो है डाउट आ रहा था कि Exam Pattern क्या है सर, Syllabus क्या है, एग्ज़ाम डेट कब तक हो सकती है, Expected Cut off क्या है, इन सभी क्वेश्चंस का हम जो है यहाँ पर जवाब ढूंढेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Exam Pattern की, और स्टूडेंट्स अगर किसी भी स्टूडेंट ने फॉर्म नहीं फिल किया हुआ है तो वो फिल कर सकता है। 18 अप्रैल जो है इसकी लास्ट डेट है, कुछ ही दिन बचे हुए हैं। ठीक है, तो आप ज़रूर से ज़रूर फिल कीजिएगा, बहुत ही ईजी आपका पैटर्न है। देख लीजिए, अभी मैं Exam Pattern आपको डिस्कस करवाता हूँ। तो Exam Pattern जो है इसका रहेगा, दो सेक्शंस में इसको डिवाइड किया गया है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। 200 मार्क्स का आपका पेपर होगा, 100 मार्क्स का सेक्शन वन होगा और 100 मार्क्स का सेक्शन बी होगा आपका। तो जो सेक्शन ए है उसको पांच पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, और इन पांच पार्ट्स में हर एक पार्ट जो है 20 मार्क्स का आपके पास रहने वाला है। ठीक है, 20 मार्क्स ईच यहाँ पर जो है इसकी वेटेज रहेगी। तो जनरल इंग्लिश रहेगा आपके पास 20 मार्क्स, और याद रखिएगा यहाँ पर क्वेश्चंस भी जो हैं 100 ही आएंगे। ठीक है, क्योंकि वन मार्क्स का एक क्वेश्चन रहने वाला है। और नेगेटिव मार्किंग की अगर हम बात करें तो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर होगी 0.25 की। ठीक है, यानी कि हर क्वेश्चन के लिए आपको वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी दी गई है। और अगर हम देखें यहाँ पर तो जनरल इंग्लिश है आपका 20 मार्क्स का 20 क्वेश्चन आएंगे, जनरल हिंदी है 20 मार्क्स का आपके पास, मैथमेटिक्स है जिसे हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड्स भी कहते हैं, ये आपका 20 मार्क्स का, रीजनिंग 20 मार्क्स की आएगी, जनरल नॉलेज और जनरल स्टडीज़ ये आपके पास जो आएगा 20 मार्क्स है, जिसमें करंट अफेयर्स भी हम इंक्लूड कर सकते हैं कि यहाँ पर करंट अफेयर्स बेस्ड क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो ये रहेगा आपका 100 मार्क्स का। और बाकी स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब की एग्ज़ाम्स की पहले से तैयारी कर रहे हैं, तो मेरा मानना है कि उनका ये वाला सेक्शन तो काफ़ी अच्छा होगा। बाकी अगर कोई स्टूडेंट बीकॉम से है, क्योंकि ये मेनली आपके पास वैकेंसी किसकी है, बीकॉम की है, जिन्होंने बीकॉम किया हुआ है उनके लिए वैकेंसी है। ठीक है, तो बीकॉम या बीकॉम ऑनर्स, तो मैंने एक एलिजिबिलिटी वाली वीडियो बनाई थी, आप उसमें देख सकते हैं। बीकॉम की एलिजिबिलिटी है ACCOUNTS ASSISTANT की, और बीकॉम ऑनर्स एलिजिबिलिटी है आपके पास मैनेजर, जो ACCOUNTS MANAGER की आपके पास पोस्ट निकली हुई है। तो यहाँ पर 100 मार्क्स तो दोनों के लिए कॉमन है ये वाला पार्ट ए तो, ठीक है। लेकिन जो सेक्शन बी है आपका वो जो है यहाँ पर कोर सब्जेक्ट से रिलेटेड है, और अगर हमारा कोर सब्जेक्ट अगर हम देखें तो ये बीकॉम का है, तो कॉमर्स के जितने भी सब्जेक्ट्स होंगे आपके पास वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और बेसिकली ACCOUNTS ASSISTANT की वैकेंसी है तो अकाउंटेंसी आपके पास जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर टॉपिक बन जाता है। तो कोर सब्जेक्ट्स आपका कॉमर्स रहने वाला है और जिसके पास बीकॉम ऑनर्स रहेगी तो थोड़े एडिशनल उसने सब्जेक्ट्स एडिशनल टॉपिक्स के साथ पढ़ा हुआ है तो थोड़ा एडिशनल वहाँ पर होगा। और बाकी जिन्होंने बीकॉम ओनली प्रोग्राम किया है तो उनके लिए असिस्टेंट अकाउंट्स की है पोस्ट, तो वहाँ पर आपका जो जनरली आपने सब्जेक्ट्स वहाँ पर स्टडी किए थे वो रहेगा हंड्रेड मार्क्स का। यहाँ पे भी हंड्रेड मार्क्स रहेंगे, हंड्रेड ही आपके यहाँ पर भी क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। क्वेश्चंस भी हंड्रेड ही रहने वाले हैं, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। और यहाँ पर भी नेगेटिव मार्किंग है आपके पास सेम एज इट इज़, तो पूरा टू हंड्रेड का आपका क्वेश्चन पेपर बन जाता है। नेक्स्ट अगर हम इसके बाद डिस्कशन करें यहाँ पर, ठीक है, कि इसका Exam Pattern क्या रहने वाला है, तो अगर Exam Pattern के बारे में डिस्कशन किया जाए तो यहाँ पर आपका सबसे पहले अकाउंटेंसी मेन हो जाता है, ठीक है। अकाउंटेंसी मेन है क्योंकि ACCOUNTS ASSISTANT का है पोस्ट, तो अकाउंट्स तो मेन रहेगा ही रहेगा आपके पास। और अकाउंटेंसी में हमको तीन अकाउंटेंसी के बारे में जो हमने बीकॉम में पढ़ा हुआ है, बीकॉम ऑनर्स में पढ़ा हुआ है, फाइनेंशियल अकाउंट्स आपको पढ़ना है, कॉर्पोरेट अकाउंट आपको पढ़ना है, कॉस्ट अकाउंट आपको पढ़ना है। मेरे चैनल पर आपको इन तीनों अकाउंटिंग की जो है CLASSES मिल रही होंगी, ठीक है। मैंने आप सभी के लिए अभी फाइनेंशियल अकाउंटिंग की और कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की क्लास जो है अपलोड करना स्टार्ट कर दिया है, तो आप सभी के लिए वहाँ पर CLASSES अपलोड हैं ऑलरेडी। अगर कोई स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि वहाँ पर इसी तरीके का और कंटेंट आपके लिए मिलता रहेगा। जैसे अभी आपको अकाउंटेंसी की CLASSES मिल रही हैं, जहाँ पर मैंने मेनली आपको फाइनेंशियल और कॉर्पोरेट अकाउंट की क्लास दी है, रिसेंटली कॉर्पोरेट अकाउंटेंट की CLASSES वहाँ पर चल रही हैं। इसके बाद मैं आपके लिए कॉस्ट अकाउंटिंग की CLASSES अपलोड करूँगा। फिर नेक्स्ट इसके बाद जो और टॉपिक्स आने वाले हैं उसको बारे में भी यहाँ पर वीडियोस आपको चैनल पर अपलोड की जाएंगी, ठीक है। तो आप सब्सक्राइब करके रखिएगा, चैनल के साथ रहिएगा। और ये जो CLASSES हैं वो अल्टरनेट डेज में होती हैं, यानी कि सपोज that आज मंडे है, अगर आज आपके पास क्लास है तो नेक्स्ट क्लास आपके पास वनडे वेनसडे होगी और फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लास आपकी जो है यहाँ पर फ्राइडे होगी। और स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पर जो है इस तरीके से नहीं रखी है क्लास, मैंने अल्टरनेट डेज में रखी है। सपोज that यहाँ पर फ्राइडे के बाद क्लास डायरेक्ट मंडे को नहीं होगी, क्लास इसके बाद संडे को होगी, फिर दोबारा ट्यूसडे को होगी, तो फिर ये चेंज हो जाता है पैटर्न, क्योंकि एक दिन का ही मैंने गैप दिया है, क्योंकि मुझे सारा का सारा Syllabus कंप्लीट करना है, इस वजह से इस तरीके का पैटर्न मैंने रखा हुआ है। तो ये अकाउंट्स आपको पढ़ना है, और मैं अकाउंट्स में ये कहूँगा कि आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, इनको थ्योरी पार्ट्स और न्यूमेरिकल पार्ट बराबर रखना है। काफ़ी स्टूडेंट्स को ये दिक्कत आ रही थी कि भाई जो न्यूमेरिकल पार्ट है वहाँ पर न्यूमेरिकल ही मैं वीडियोज़ में करा रहा हूँ, तो स्टूडेंट्स वहाँ पर जो है आपको जो भी न्यूमेरिकल करवाया जा रहा है, कोई एंट्री करवाई जा रही है, तो वो एंट्री से क्वेश्चन आएगा, या ऐसा पूछा जाएगा कि आपने कोई एंट्री करी हुई है, जनरल एंट्री करी हुई है, या किसी अकाउंट में कोई एंट्री हुई है, debit side, credit side, credit side, इस तरीके के क्वेश्चंस वहाँ पर पुट डाउन किए जाएंगे कि ये एंट्री कहाँ पर जाएगी, किस कौन से अकाउंट्स में इसको रिकॉर्ड किया जाएगा, इस तरीके की क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे एंट्रीज के द्वारा, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, ये नहीं सोचना है कि क्वेश्चन इतना बड़ा है, इतना बड़ा क्वेश्चन एक मार्क्स में थोड़ी आएगा, तो उसकी एंट्रीज से बीच बीच में से क्वेश्चन आ सकते हैं और थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन आएगा, थ्योरी भी जो साथ के साथ मैं बताता रहता हूँ आपको।
फिर इसके बाद नेक्स्ट हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बनते हैं यहाँ पर कि आपका बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन आप सभी ने पढ़ा होगा। बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से भी काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ पर आए थे। प्रीवियस ईयर पेपर मैंने डिस्कस किया हुआ है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं, मैंने वीडियो आपको बनाई हुई है, वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिखाए हुए हैं। नेक्स्ट है बिजनेस मैथमेटिक्स और बिजनेस स्टैटिस्टिक्स। ये सभी आपने बीकॉम और बीकॉम ऑनर्स दोनों में पढ़ा होगा। तो बिजनेस मैथमेटिक्स मैं ये कहूँगा कि इतना बड़ा रोल तो नहीं है मैथमेटिक्स, लेकिन स्टैटिस्टिक्स से काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आए हैं, तो आप यहाँ से इसकी तैयारी कर सकते हैं, स्टैटिस्टिक्स पोर्शन को बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका बिजनेस लॉ और कॉर्पोरेट लॉ, या दोनों लॉ आपने पढ़े होंगे अपने बीकॉम में, बस इसका थ्योरेटिकल दोबारा से आप याद कर लीजिए, इनके जो सेक्शंस हुआ करते थे उन सेक्शंस को दोबारा से देख लीजिए, जो एक्ट बनाए हुए हैं, ठीक है, वो सारे के सारे एक्ट दोबारा पढ़ लीजिए, कौन सा एक्ट कभी बनाया गया, जैसे मिनिमम वेज एक्ट है, इस तरीके के एक्ट हैं जो उनको दोबारा रिवाइज कर लीजिए, उनके सेक्शंस को याद कर लीजिए, वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, या ये जो एक्ट है वो क्या कहता है, क्या बताता है, वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट आता है इनकम टैक्स। अब इनकम टैक्स में आपके पास अगेन बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, तो क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे, एंट्री आएगी, लाइक डिडक्शंस बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये जो सेक्शन की है ये डिडक्शन कहाँ पर यूज़ होगी, ठीक है, इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। ऑडिटिंग भी आपका थोड़ा section based act based question है, तो वहाँ से भी आपके पास थ्योरी के क्वेश्चन आएंगे, वो आप काफ़ी डिटेल में पढ़िएगा कि आ, कोई भी कॉन्सेप्ट है, लाइक उस कॉन्सेप्ट में वो क्या कहता है उसको डिटेल में आप पढ़िए, उसके अजम्पशंस, करेक्टरिस्टिक्स आप पढ़िए, फीचर्स उसके पढ़िए, ठीक है, और उसके क्या मेरिट्स हैं, डीमेरिट्स हैं, वो आप बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में भी पढ़ के चलिए, लॉ में भी, ठीक है, और ऑडिटिंग में, ये सभी तो आने ही आने हैं, यानी कि सभी के फीचर्स आपके पास आने हैं, सभी के करेक्टरिस्टिक्स या हम जिसे बोल लें, या जिसके लिमिटेशंस क्या हैं, ठीक है, या लॉसेस क्या हैं, या फिर इसके एडवांटेज क्या हैं, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, मेरिट्स, डीमेरिट्स, एडवांटेज, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट आता है आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स। तो बिजनेस इकोनॉमिक्स भी काफ़ी मतलब वास्ट सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स, लेकिन इकोनॉमिक्स में आपको मेनली जो फोकस करना है वो माइक्रो इकोनॉमिक्स पे आप फोकस कीजिए, ठीक है, आप मैक्रो इकोनॉमिक्स पे फोकस कीजिए, और मैक्रो और माइक्रो जो आप पढ़ेंगे वो बेसिकली बेसिक लेवल की ही पढ़ेंगे, principle of micro economics, principle of macro economics, ठीक है, और इंडियन इकोनॉमी पे आपके पास यहाँ पर क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, इंडियन इकोनॉमी में क्वेश्चन आ सकते हैं, GST based tax, indirect tax, direct tax, यहाँ इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इंडियन इको आप पढ़ सकते हैं कि इंडस्ट्रियल सेक्टर कैसा है, ट्रेड सेक्टर कैसा है इंडिया का, तो यहाँ से क्वेश्चन पुट डाउन किए जा सकते हैं। तो ये था आपका पार्ट यहाँ पर, ठीक है। होपफुली आपको पूरा Exam Pattern समझ में आया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अब स्टूडेंट्स के माइंड में काफ़ी मतलब दिक्कत है कि कट ऑफ क्या जाने वाली है। तो देखिए ये अगेन मैं आपको बता दूं, कट ऑफ जो है ये मैंने एक्सपेक्टेड लिखी हुई है, जहाँ तक मुझे लगता है ये आउट ऑफ 200 है कट ऑफ, ठीक है। और प्रीवियसली जब पेपर हुआ था ACCOUNTS MANAGER का, तो जो ACCOUNTS MANAGER की मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर दो सेक्शन में वो पेपर हुआ था, ठीक है। और उसमें जो है यहाँ पर दो टायर लिए गए थे, टायर वन अलग था, टायर टू अलग था, ठीक है, दो टायर्स में एग्ज़ाम हुआ था। तो जो सेकंड टायर हुआ था अकाउंट्स ही अकाउंट्स का, वो 200 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर था, 200 क्वेश्चन आए थे टू आवर्स का था, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपके पास जो है 200 क्वेश्चंस का अकाउंट्स या अकाउंट्स का एक पेपर हुआ था, उसके बेस पर एक कट ऑफ तैयार हुई थी। उस कट ऑफ के अकॉर्डिंग जो है जनरल की कट ऑफ 160 के प्लस गई थी, 160 प्लस 162 थी आई थी, ठीक है। आप देख सकते हैं नोटिस पड़ा हुआ है, 160 के आसपास गई थी और ये काफ़ी हाई कट ऑफ है अगर मैं कहूँ तो, ठीक है। वहाँ पर उन्होंने 200 का पेपर लिया था, लेकिन उन्होंने वहाँ पर ये क्लियर मेंशन नहीं किया हुआ कि ये 200 में से कट ऑफ है कि आपका जो 100 मार्क्स का टायर वन हुआ था, यानी कि टोटल 300 है, वहाँ से ये कट ऑफ ली गई है। लेकिन मुझे ज़्यादातर लगता है ये 100 और प्लस ये 300 में से 160 जनरल की कट ऑफ नहीं हो सकती इतनी इतनी लो, ठीक है। मे बी हो भी सकती है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि सेफर साइड आपको 200 मार्क्स में से कितना लेके चलना है, ठीक है ना। तो 200 मार्क्स में से आपको 140 मार्क्स प्लस करना ही करना है। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो आपका सिलेक्शन पक्का है, क्योंकि बिकॉज देखिए क्या है कि यहाँ पर जो सीट्स अवेलेबिलिटी है वो सीट्स बहुत ही कम है। अगर आप ACCOUNTS MANAGER में देखें तो और कम है, और ACCOUNTS ASSISTANT में देखें तो अराउंड फिफ्टी नाइन से सिक्सटी के आसपास सीट्स हैं। तो सीट्स कम होने के वजह से जो है ये कट ऑफ इतना ज़्यादा हाई जा सकता है, या मे बी इससे भी ज़्यादा हाई जा सकता है। 150 भी मैं कह सकता हूँ कि 150 भी जा सकता है, लेकिन मेरा ये मानना है कि आप 140 टू 150 के बीच में रहिए, 150 के आसपास, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो। फिर इसके बाद ओबीसी अगर हम देखें तो ओबीसी 130 प्लस, एससी 105 से 120 प्लस जा सकता है, ये मैक्स टू मैक्स 130 जाएगा, 130 से कभी भी ज़्यादा नहीं जा सकता, ठीक है। और एसटी की हम कट ऑफ देखें तो अराउंड 100 के आसपास रहेगी ही रहेगी, 100 प्लस माइनस एक दो यहाँ पर हो जाएगा, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। तो सीट्स कम होने की वजह से कट ऑफ वेरी कर सकती हैं। अगेन मैंने ये नहीं कह रहा हूँ कि यही सेम कट ऑफ जाएंगी, कट ऑफ बढ़ सकती हैं, तो आपको अपने तरफ से प्रिपेयर रहना है। बट ये मैं एक आपको आइडिया दे रहा हूँ, तो आपको लगभग आप ये कह सकते हैं, चलिए मैं स्कोर्स के बारे में अगर बात करूँ तो मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि आप जो है लगभग लगभग स्कोर करिए 80% के आसपास, तो 160 मार्क्स हो रहे हैं, लेकिन 75 परसेंट के आसपास अगर आपका स्कोर रहेगा तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर आते हैं तो, ठीक है। तो ये अपना टारगेट बना के रखिए, ये टारगेट मत बनाइए कि मुझे इतना मार्क्स लेके आने, इतने मार्क्स लेके आने। टारगेट ये रखिए कि इतना परसेंट ओवरऑल मेरा स्कोर होना चाहिए इस पेपर के अंदर। जहाँ पर हम सेक्शन ए सेक्शन बी को अगर देखें दोबारा से, तो सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों के हिसाब से अपना टारगेट बनाइए। लाइक आप ये कीजिए कि मुझे जो है सेक्शन ए में कितने मार्क्स लेके आने हैं, ठीक है, मुझे सेक्शन बी में कितने मार्क्स स्कोर करना है। जैसे आ, आप किसी किसी का स्ट्रांग होगा सेक्शन ए जो गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहा होगा, तो मे बी वो हंड्रेड में से सेवेंटी स्कोर आराम से कर सकता है, बहुत ईजिली स्कोर कर सकता है। और सेक्शन बी अगर वो बी कॉम का स्टूडेंट है, ठीक है, तो बी कॉम ही करी होगी तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो अराउंड मैं ये कह सकता हूँ कि आप यहाँ पर 80 स्कोर कर सकते हो आराम से, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर का लेवल इतना हार्ड नहीं है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर डेढ़ सौ का आपका हो रहा है, तो सेवेंटी फाइव परसेंट जो मैंने लिया वो टारगेट, ये टारगेट मैं अबव ही लेके चल रहा हूँ, मतलब मैं बहुत ही कम टारगेट लेके नहीं चल रहा, बहुत ही ज़्यादा टारगेट ही मैंने लिया हुआ है, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर सोच सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इतना स्कोर यहाँ पर कर लेते हैं और यहाँ पर 80 मार्क्स का स्कोर कर लेते हैं तो आपके काफ़ी अच्छा स्कोर आ जाएगा और इतना तो आप कर ही सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर है तो इससे कम में भी हो सकता है, 140 के अराउंड भी हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि 150 ही चाहिए, लेकिन टारगेट अगर आप बन बना के चलेंगे तो आप यहाँ तक पहुँच पाएंगे, ठीक है। फिर उससे नीचे कट ऑफ जाएगा, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स और बीकॉम करे हुए स्टूडेंट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है। तो कंपटीशन को देखते हुए मैंने ये कट ऑफ आपके लिए यहाँ पर डिसाइड की हुई है, ठीक है। ये कट ऑफ कॉम्पिटिशन को देखते हुए मैंने डिसाइड किया है कि इतना कट ऑफ जा सकता है, ठीक है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि बच्चों के माइंड में कि एग्ज़ाम कब तक हो सकता है। देखिए आप सभी को पता है 1 जून तक हमारे देश में इलेक्शंस चल रहे हैं, ठीक है। फिर इसके बाद 4 के अराउंड शायद इलेक्शन का रिजल्ट आएगा। तो ये मान के चलिए कि आप 15 जून के आफ्टर, ठीक है, आपकी एग्ज़ाम डेट हो सकती है। उसके बाद ही, उसके बाद में भी कितना at the end of June हो सकता है, या फिर मैं कहूँ कि जुलाई में, तो मैं फोर श्योर हूँ कि जुलाई में आपके एग्ज़ाम कंफर्म लिया है कि जुलाई में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, लेकिन उससे पहले भी हो सकता है, 15 जून से पहले पहले, उसके बाद, ठीक है। और जुलाई तो एक्सपेक्टेड डेट है कि पूरे जुलाई में आपके पास एग्ज़ाम जो है वो होने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। होपफुली आप सभी को जो है ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, मैंने आप सभी को जो है काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करी होगी, ठीक है। और इसी तरह की CLASSES भी मेरे चैनल पर आप सभी के लिए अपलोड हैं, तो अगर आप कोई स्टूडेंट CLASSES देखना चाहता है, सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो तो बढ़िया है। उसके बाद आप मेरी CLASSES भी देख सकते हो, उन CLASSES में आपको कॉन्सेप्ट मिल जाएंगे जो भी चैप्टर्स हैं उनके। और मेनली मैं सेक्शन बी जो है अपने चैनल पर कवर अप करवा रहा हूँ। सेक्शन ए आप खुद प्रिपेयर करिए, कहीं से भी प्रिपेयर कर सकते हैं, यूट्यूब पर बहुत सारी CLASSES अवेलेबल हैं, वहाँ से इसको कर सकते हैं आप प्रेफर। किसी बुक के लिए मैं आपको रेफ़र के लिए नहीं कहूँगा कि आप कोई बुक लीजिए, ठीक है। आप कहीं से भी जो आपने बीकॉम के नोट्स होंगे, आपके बुक बीकॉम में जो आपने बुक से पढ़ा होगा उन्हीं सेम बुक से पढ़िए, ठीक है। और कोई स्पेशली कोई बुक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियरिटी रखिए, कॉन्सेप्ट्स मस्ट हैं यहाँ पर। अगर आपके कॉन्सेप्ट सही होंगे, क्लियर होंगे, तो एग्ज़ाम आपका क्लियर हो जाएगा, ऐसी कोई भी समस्या आपको नहीं आएगी। तो अगर आपके तब भी कोई डाउट रहते हैं, कोई समस्या रहती है, तो आप कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आप सभी को जो है इसका रिप्लाई दे दूंगा, आपको बता दूंगा क्या जो भी आपकी समस्या है सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट वीडियोस हम और डिस्कशन करेंगे, किस टॉपिक पर मुझे वीडियो बनानी है आप सभी बता दीजिएगा, उसके बाद मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। बाकी और स्टूडेंट्स के साथ शेयर करिएगा, लाइक करिएगा इस वीडियो को अगर आपको अच्छी।